जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel defence helper में और हम आ चुके हैं एक नए वीडियो में। दोस्तों अब हम आप लोगों को बताएंगे Uttarakhand police constable new requirement के बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं कि इसको कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन है, एज लिमिट क्या रहेगी, एप्लीकेशन फ़ीस। तो दोस्तों इसके आप लोगों को थंबनेल में देख ही लिया होगा। तो चलिए इस वीडियो में मेडिकल स्टैंडर्ड यानी कि सारी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को देने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। और दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों Telegram group को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए। जाना कहाँ है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, लिंक पर क्लिक करना है, Telegram group पर पहुँच जाना है, तो वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों Uttarakhand police constable की तरफ से जो न्यू रिक्वायरमेंट निकला हुआ है उसका हमने ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लिया। तो चलिए दोस्तों इसके अकॉर्डिंग आप लोगों को सारी जानकारी बता देते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों जान लेते हैं इसके टोटल पोस्ट के बारे में। टोटल पोस्ट के बारे में यहाँ पर जानते हैं तो यहाँ पर सीधा सीधा लिखा गया है कि जनपदी पुलिस यानी कि कांस्टेबल के पद पर सात सौ पचासी और उसके बाद यहाँ पर FIREMAN के पद पर महिला और पुरुष दोनों के लिए अलग-अलग वैकेंसीज निकाली हुई है। उसका डिटेल दोस्तों नीचे भी दिया हुआ है। तो टोटल यहाँ पर मिलाकर दोस्तों पंद्रह सौ इक्कीस पोस्ट के लिए रिक्वायरमेंट निकला हुआ है। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर देखिए विज्ञापन प्रकाशन की तिथि जो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि विज्ञापन प्रकाशन की तिथि जो है वो अट्ठाईस तारीख का इसका नोटिफिकेशन आउट हुआ और उसके बाद जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा वो तीस यानी कि तीन जनवरी से स्टार्ट होगा। उसके बाद इसका लास्ट डेट है वो सोलह फरवरी तक है, जो कि बहुत बढ़िया है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका जो यानी कि इसका एग्ज़ाम होगा वो जून में हो सकता है। यहाँ पर देखिए अनुमानित तिथि जून दो हज़ार बाईस दिया हुआ है। और उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अट्ठाईस तारीख से एप्लीकेशन स्टार्ट यानी कि अट्ठाईस तारीख नोटिफिकेशन आउट हुआ, तीन तारीख से एप्लीकेशन स्टार्ट होगा और सोलह तारीख इसका लास्ट डेट है सोलह फरवरी। उसके बाद थोड़ा दोस्तों नीचे चलते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं इसके लिए आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर आप लोगों को सारा डिटेल्स इसके वेबसाइट भी दिया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके बाद जो भी दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर फिल फॉर्म फिल करने में दिक्कत हो तो यहाँ पर टोल फ्री नंबर भी जारी कर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर देखते हैं थोड़ा और आगे आते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं टोटल पोस्ट के बारे में दिया हुआ है। तो टोटल पोस्ट के बारे में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो कांस्टेबल का पद है उसमें केवल पुरुष ही अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि कांस्टेबल के पद पर केवल पुरुष अप्लाई कर सकते हैं। और बाकी जो यहाँ पर ये FIREMAN का पोस्ट है इसके लिए पुरुष पुरुष और महिला दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो यानी कि रिक्वायरमेंट हुआ है यहाँ पर देखिए कि कांस्टेबल के लिए यहाँ पर टोटल जो सात सौ पचासी पोस्ट है और यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर ये FIREMAN के लिए दो सौ इक्यानवे पोस्ट। यहाँ पर देखिए और अच्छी पी यानी कि पीएससी के लिए यहाँ पर पीएससी के लिए भी पोस्ट निकला हुआ है, कांस्टेबल पीएससी और FIREMAN. तो पीएससी के लिए दो सौ इक्यानवे है और कांस्टेबल के लिए सात सौ पचासी है और FIREMAN के लिए यहाँ पर दोस्तों हमने आप लोगों को पहले ही बताया था, यहाँ FIREMAN के लिए यहाँ पर टोटल पोस्ट निकला हुआ है चार यानी कि महिला पुरुष चार सौ पैंतालीस पोस्ट के लिए। तो ठीक है, यहाँ पर हमने चार सौ पैंतालीस पोस्ट के लिए FIREMAN है। और उसके बाद दोस्तों थोड़ा नीचे आते हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं स्केल्स रहने वाला है वो इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार हंड्रेड के बीच रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पर पेंशन भी मिला गया। उस, उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर थोड़ा नीचे आते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों FIREMAN के पोस्ट यहाँ पर दिखाया हुआ है। FIREMAN के लिए महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इसकी टोटल जो संख्या है वो चार सौ पैंतालीस है, चार सौ पैंतालीस है। बाकी यहाँ पर आरक्षण भी दिया हुआ है तो इसको आप लोग देख सकते हैं। और इसका पेमेंट स्केल भी वही सेम टू सेम रहने वाला है। तो यहाँ पर देखिए पेमेंट स्केल इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार हंड्रेड के बीच रहने वाला है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है वो आप लोगों को यानी कि किसी भी बोर्ड से इंटर क्वालिफाई होना चाहिए। यहाँ पर देखिए माध्यमिक शिक्षा परिषद या यानी उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड या फिर किसी भी बोर्ड से, यहाँ पर ये सरकार द्वारा उसके समकक्ष किसी भी बोर्ड से मान्यता प्राप्त बोर्ड से इंटर क्वालिफाई होना चाहिए और आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों इसके लिए यहाँ पर मेडिकल स्टैंडर्ड भी दिया हुआ है। तो इसके मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर फीमेल की मेडिकल के बात करें तो यहाँ पर 152 यहाँ पर मांगा है हाइट और उसके बाद यहाँ पर अनुसूचित जनजाति के लिए 147 है और हिल एरिया के लिए 147 है। तो उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों और थोड़ा नीचे आते हैं, यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर वेट जो मांगा है वो मिनिमम जो आप लोगों का वेट होना चाहिए वो 45 किलोग्राम होना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं ये तो 45 होगा ही सबका। उसके बाद यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर थोड़ा बहुत रिलेशन भी दिया जा रहा है, ये तो दोस्तों आप लोगों का फीमेल के लिए हो गया, फीमेल के लिए हो गया। अब उसके बाद आप लोग यहाँ पर मेल के लिए देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये आप लोगों के एग्ज़ाम के बाद यहाँ ये सब कराया जाएगा, लंबी कूद दौड़ यहाँ पर सब कुछ कराया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों जो मेल के लिए, मेल FIREMAN के लिए जो है वो यहाँ पर वन सिक्सटी एट जो है इसका हाइट होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पर देखिए हिल एरिया के लिए यहाँ पर वन सिक्सटी होना चाहिए और अनुसूचित जनजाति के लिए वन फिफ्टी सेवन होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों ये मेडिकल स्टैंडर्ड में ये भी एक बात यहाँ पर देखिएगा चेस्ट के बारे में। चेस्ट के लिए आप लोग मिनिमम यानी कि एक्सपेंशन से पहले यहाँ पर 81 होना चाहिए और यानी कि 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन यहाँ पर मांगा है। यहाँ पर देखिए 5 सेंटीमीटर फुलाव आवश्यक है, ये तो यहाँ पर इसकी जानकारी दी हुई है।
और बाकी इसके यहाँ पर देख लेते हैं इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहने वाला है। तो एग्ज़ाम पैटर्न में दोस्तों यहाँ पर देखेंगे कि हंड्रेड अंकों की दो घंटे की यहाँ पर एग्ज़ाम होगा हंड्रेड मार्क्स का। उसमें आप लोगों को समान हिंदी, समान ज्ञान, समान अध्ययन और उत्तराखंड के अन्य सहित जानकारी उसमें भी इंक्लूड किए जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए समान ओबीसी और समान ओबीसी श्रेणी के अभ्यर्थियों का 45 परसेंट तथा अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति श्रेणी के यानी कि 35 परसेंट अनिवार्य है। तो यहाँ पर ओबीसी के लिए 45 परसेंट अनिवार्य है और उसके बाद यहाँ पर एस सी एस टी के लिए 35 परसेंट आप लोगों को रिटर्न एग्जाम में लाना होगा। उसके बाद यहाँ पर आयु देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं इसके एज लिमिट के बारे में। तो इसकी एज लिमिट जो होनी चाहिए दोस्तों वो आप लोगों को मिनिमम अठारह ईयर होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पर देखिए जो एज लिमिट काउंट होगी वो एक जुलाई 2021 से होगी, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। एक जुलाई 2021 से इसकी एज लिमिट काउंट होगी। तो इसके बीच जिसका 18 ईयर हो चुका है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मिनिमम 18 वर्ष लिया गया है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए मैक्सिमम जो होने चाहिए वो बाईस वर्ष होने चाहिए। और उसके बाद यहाँ पर बाईस वर्ष होने चाहिए। और FIREMAN के लिए यहाँ पर महिला FIREMAN के लिए 18 वर्ष से 25 वर्ष होना चाहिए। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों ये यानी कि एज लिमिट के बारे में यहाँ पर सारा कुछ जानकारी दिया हुआ है, इसे आप लोग रीड कर लीजिए अच्छे से। उसके बाद यहाँ पर देखिए और थोड़ा आगे आते हैं तो कुछ दिया होगा थोड़ा बहुत। राष्ट्रीयता यहाँ पर देखिए दोस्तों कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को इंडिया का नागरिक होना चाहिए, आप इसके लिए एलिजिबल हो। तो यहाँ पर देखिए इंडिया का नागरिक हो। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग इंडिया के नागरिक हो और कहीं बाहर के तो हो नहीं, इंडिया के हो तो कर लोगे, बाहर हो तो नहीं कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए मेडिकल के बारे में दिया हुआ, मेडिकली आप लोगों को फिट होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पर देखिए आप लोगों को ये सब डॉक्यूमेंट्स के बारे में यहाँ पर सब दे रखा है, तो आप लोग इससे यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए सारी जानकारी हम लोग बता दी है। और इसके ऑनलाइन कैसे किया जाएगा, तो ऑनलाइन के लिए आप लोगों को W W W S S C dot U K dot G O V dot in के ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा। और इसके लिए दोस्तों कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है, आप लोग ऑनलाइन ज़रूर कीजिएगा। ये बहुत अच्छी बात है कि कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। उसके बाद यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है ऑनलाइन कैसे करना है। तो दोस्तों ऑनलाइन जब स्टार्ट होगा तो हम इसके लिए अलग से वीडियो बना देंगे कैसे आप लोग ऑनलाइन कर सकते हैं। और उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर एक बात सीधा लिखा गया है कि रिक्तियों की संख्या बढ़ाई या घटाई जा सकती है, यानी कि अभी इस नोटिफिकेशन में और चेंजेस किए जा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बढ़ाई या घटाई जा सकती है जो पोस्ट निकला हुआ है, और इसके एप्लीकेशन फ़ी भी बढ़ाया घटाया जा सकता है। तो अभी तक इसकी एप्लीकेशन फ़ी तो ज़ीरो है, बट नोटिफिकेशन यानी कि ऑनलाइन स्टार्ट होने तक ये कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन अभी तक इसका नोटिफिकेशन जो एप्लीकेशन फ़ी वो कहीं दिया नहीं गया है, वो शून्य है। दोस्तों एक बात आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखनी है कि जो यहाँ पर कांस्टेबल और ये पीएससी का पोस्ट है उसके लिए आप लोग को उत्तराखंड का यहाँ पे उत्तराखंड से किसी भी इसके पास होना चाहिए। बाकी जो FIREMAN का पोस्ट हो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं किसी भी ऑल इंडिया से। तो इसके लिए जो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये दिया हुआ है यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए उत्तराखंड पुलिस आरक्षी और पीएससी, यानी कि पीएससी और यहाँ पर और कांस्टेबल के लिए जो है वो आप लोगों को उत्तराखंड से ही पास होना चाहिए, यानी आप लोगों को उत्तराखंड का ही होना चाहिए, यानी कि उत्तराखंड के बच्चे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी ऑल इंडिया के जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर देख सकते हैं FIREMAN के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आप लोग देख सकते हैं FIREMAN के लिए यहाँ पर अप्लाई कर। तो चलिए दोस्तों, हमने सारी जानकारी आप लोग को बता दी। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। हम आप लोगों के लिए ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो लाते रहेंगे जो आप लोगों के लिए जाना जरूरी होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।